ने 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 गुसा ने करना, चिलाना भी ने और रोना भी ने याद रखेगा जितना आप चिलाएंगे, जितना आप रोएंगे, जितना आप गुसा करेंगे वैसे ही situation को आप attract करेंगे law of attraction का एकी नियम जिस पे ज़्यादा focus, जिस पे ज़्यादा energy डालेंगे आप वैसे ही टाइब की एनर्जी को अपनी लाइफ में और एटक करेंगे तो अगर आप अभी resistant मूड में हैं तो अपने आप को जल्दी से alignment मूड में लेकर आना है universe के साथ aligned रहना है और aligned रहने के लिए करना क्या होगा हमेशा self love करते रहना होगा हमेशा खुश मिजाज में रहना होगा हमेशा लोगों को एप्रिशियेट करते रहना होगा लोगों में अच्छाईयों को ढूणना होगा ना कि उनकी गलतियों पे जादा फोकस करना होगा हमेशा ग्रैटिटूड में रहना होगा और शुक्राना करना होगा उस उपर वाले का, तो आप क्या होंगे? अलाइंड हो जाएंगे यूनिवर्स से. तो अगर बनना चाहते हैं डेलिबरेट क्रीटर और डेलिबरेट मैनिफेस्टर, तो लेट ना करें. कल से मेरा लॉफ एटक्शन का सेकंड बैच स्टार्ट होने जा रहा है. अपना आज ही रेजिस्टर्शन करवाएं. थैंक यू, विश्यू वेल, बाई.